एक महीने का रिचार्ज कराना चाहिए? नहीं नहीं, तीन महीने का रिचार्ज कराना चाहिए, या फिर छः महीने का रिचार्ज कराना चाहिए, या फिर साल भर का रिचार्ज कराना चाहिए। तो गाइस एक्चुअली मेरे पास बहुत सारे कमेंट्स आए थे जहाँ पे बहुत सारे लोग मुझसे सवाल किए थे कि क्या हम लोग को एनुअल प्लान जो रिचार्ज आता है Jio fiber में एक साल का वो करवाना चाहिए, बिकॉज उसमें काफ़ी सारे benefits आप लोग को देखने को मिल जाते हैं। बट क्या है ना कि मैंने अपना ये Technologist वाला दिमाग लगाया, उसके बाद मुझे इसमें कुछ खामियां भी नज़र आए, मतलब कुछ प्रॉब्लम्स, जिसके बारे में आज के वीडियो में बात करने वाले हैं। क्या आप लोग को यहाँ पे साल भर का रिचार्ज करवाना चाहिए, क्या उसमें फ़ायदा है या नुकसान है, इसी के बारे में आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो बिना देरी के चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइस बात करें यहाँ पे benefits की, तो देखो यहाँ पे छः महीने का अगर एक ही बार में आप रिचार्ज करवाते हो, जो यहाँ पे सेमी एनुअल प्लान रहता है, तो उसमें आप लोगों को पंद्रह दिन एक्स्ट्रा रिचार्ज मिलेगा। छः महीना करवाओगे बट यहाँ पे आप लोगों को पंद्रह दिन यहाँ पे एक्स्ट्रा मिलेगा। उसी तरह अगर आप साल भर का रिचार्ज करवाते हो बारह मंथ का, तो आप लोग को यहाँ पे एक मंथ एक्स्ट्रा मिलता है, यानी कि एक महीना आप लोग को फ्री में देखने को मिल जाता है, जो कि काफ़ी अच्छी चीज़ है, ठीक है। इसी को लेके काफ़ी सारे लोग यहाँ पे एक्साइटेड रहते हैं कि एक मंथ एक्स्ट्रा मिल जाएगा। तो दूसरा जो बेनिफिट है यहाँ पे कि आप लोगों को हर मंथ के लिए रिचार्ज का टेंशन नहीं लेना पड़ेगा, ठीक है। इस मंथ में रिचार्ज करवाना है, अगले मंथ में यहाँ पे रिचार्ज करवाना है, ये वो, आप एक ही बार में पैसा लगा दो, आपका रिचार्ज हो गया, आप साल भर तक आपको कोई टेंशन नहीं है, ठीक है। एक ही बार में जितना टेंशन लेना था आपने ले लिया, उसके बाद आपको आगे कोई टेंशन नहीं लेना है। तो ये एक फ़ायदा होता है यहाँ पे एनुअल प्लान रिचार्ज करवाने से। तो गाइस तीसरा जो बेनिफिट है जो मुझे यहाँ पे लगता है कि आप लोग को रिचार्ज का प्राइस बढ़ने का यहाँ पे टेंशन नहीं होगा, बिकॉज आपने ऑलरेडी एक साल का रिचार्ज करवा लिया है। अब 500 वाला प्लान 600 का हो, 700 का या 800 का, आपको क्या फ़र्क पड़ेगा, आपने तो ऑलरेडी एक साल का रिचार्ज करवा लिया है, ठीक है। तो ये आप लोग को एक बेनिफिट देखने को मिल जाता है इस वाले एनुअल वाले प्लान में। और साल भर का रिचार्ज करवाओगे तो जियो की तरफ से कुछ यहाँ पे कूपन भी मिल जाते हैं, जो कि आप जियो डिजिटल स्टोर में जाके उसको या फिर रिलायंस डिजिटल स्टोर में आप उनका यूज़ कर सकते हो, शॉपिंग वगैरह के कुछ कूपन मिलते हैं, ठीक है। तो गाइज ये तो थी अच्छी बात है, बट अब बारी है गंदी बात की, आई I mean mean, बुरी बातों के बारे में जो आप लोग को साल भर के recharge plan में देखने को मिलती है। तो गाइज बात करें यहाँ पे प्रॉब्लम नंबर वन की, तो आपने एक ही साथ में साल भर का रिचार्ज करवा लिया, बट क्या होगा अगर आपको बीच में कहीं जाना पड़े, आई I mean mean, एक महीने के लिए, दो महीने के लिए आप कहीं बाहर जा रहे हो, ठीक है। अब Jio fiber को तो अपने साथ नहीं ले जा सकते आप, तो यहाँ पे क्या होगा कि जितने मंथ भी आप बाहर में रहोगे, मतलब यूज नहीं करोगे, आपका पैसा यहाँ पे वेस्ट जाएगा। एक मंथ का, दो मंथ का, तीन मंथ का, जितने भी मंथ के लिए आप बाहर जा रहे हो आपका पैसा यहाँ पे वेस्ट हो जाएगा, जो भी रिचार्ज है वो यूज में नहीं आएगा, ठीक है। तो गाइज बात करें यहाँ पे प्रॉब्लम नंबर टू की, जो कि मैंने खुद भी फेस करा है। तो यहाँ पे अगर आपने रिचार्ज करवा लिया है, ठीक है, उसके बाद आपके Jio fiber में कुछ प्रॉब्लम आ गया, मान लो तारे वारे कट गई, Jio fiber उड़ गया, कुछ भी हो गया, ठीक है, तो उस केस में क्या होगा कि जब तक आपका इंटरनेट यहाँ पे वर्क नहीं करता तब तक आपका प्लान यहाँ पे वेस्ट हो सकता है। मैंने एक्चुअली यहाँ पे 10 दिन वेट किए थे दोस्तों, पता है 10 दिन तक मेरा इंटरनेट चला नहीं था और मैंने यहाँ पे नाइन नाइन्टी नाइन रुपीज़ वाला प्लान से रिचार्ज किया था, ठीक है, मेरा सारा पैसा वेस्ट चला गया था, मैं यूज़ भी नहीं कर पाया था। तो ये चीज़ आप जान लो, ठीक है। तो गाइज इसके साथ एक और चीज़ है, मान लो आपको Jio fiber से यहाँ पे मन भर गया हो और आपको कुछ और ट्राई करना है, लाइक एयरटेल, BSNL, डेन वगैरह, ठीक है। तो वो चीज़ आप नहीं कर पाओगे बिकॉज आपने ऑलरेडी यहाँ पे एक साल का रिचार्ज करवा रखा। तो गाइज बात करें यहाँ पे अगले प्रॉब्लम की, तो मान लीजिए आपने 399 का जो recharge plan होता है वो एक साल के लिए यहाँ पे करवा लिया, ठीक है। अब बीच में आपको ज़्यादा स्पीड वाला प्लान का ज़रूरत पड़ गया, ठीक है, तो फिर क्या करोगे, वो तो आप एक्स्ट्रा रिचार्ज करवा नहीं सकते, फिर आपको उसी रिचार्ज को कंटिन्यू करना पड़ेगा पूरे एक साल तक। तो ये भी दिक्कत आ सकता है कि अगर आपको ज़्यादा स्पीड वाला प्लान का ज़रूरत पड़ेगा तो आप रिचार्ज नहीं करवा सकते। तो गाइज बात करें अगर अगले प्रॉब्लम की कि अगर आप साल भर का रिचार्ज एक ही बार में करवाते हो तो आपको इसके लिए काफ़ी ज़्यादा पैसे देने पड़ते हैं। मान लो आप 399 वाला रिचार्ज करवा रहे हो एक साल के लिए, तो उसके लिए आपको टोटल में छप्पन सौ रुपीज़ देने पड़ते हैं जीएसटी वगैरह मिला के। इसी के साथ मैं आप लोग को एक और चीज़ बताना चाहता हूँ, अगर आप एक बार में एक साल का रिचार्ज नहीं करवा पा रहे हो तो जियो ने एक न्यू सर्विस लॉन्च करी है जहाँ पे आपको ईएमआई का ऑप्शन मिलता है। मतलब साल भर का रिचार्ज आप एक बार में करवा लो, उसके बाद आपको मंथली मंथली पैसा देना है। बट यहाँ पे इसको भूल कर भी मत करवाना, बिकॉज यहाँ पे आप लोगों को काफ़ी सारा इंटरेस्ट लग जाता है, तो यहाँ पे आपको फायदा तो नहीं होगा बट नुकसान ज़रूर से हो जाएगा। तो गाइज अभी तो मैंने आप लोगों को दोनों ही चीज़ बता दी कि आपको साल भर का रिचार्ज करवाने से क्या फ़ायदा मिलता है और क्या नुकसान मिलता है। वैसे आप साल भर का रिचार्ज करवाओगे कि नहीं वो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताना। मुझसे पूछोगे तो मैं नहीं करवाऊंगा कि बिकॉज मेरे यहाँ के जो सिचुएशंस हैं, जो प्रॉब्लम्स आती रहती हैं, उसके कारण से तो मुझे यहाँ पे साल भर का रिचार्ज नहीं करवाना है, बिकॉज उससे तो मेरा नुकसान ही हो जाएगा, ठीक है। तो गाइज अभी वीडियो खत्म नहीं हुआ है, यहाँ पे आपको दो वीडियोस दिख रही होंगी। अगर Jio fiber set top box से कुछ कमाल के फीचर्स के बारे में जानना चाहते हो तो ऊपर वाले वीडियो क्लिक करो, और Jio fiber set top box को as a PC, as a computer की तरह यूज़ करना चाहते हो तो नीचे वाली वीडियो क्लिक करो और सब्सक्राइब कर दोगे तो ऐसे ही और कमाल कमाल के वीडियोस मिलेंगे। वैसे मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।